हेलो दोस्तों, आप सभी का All About Socius में स्वागत है और यह समाजशास्त्र की इग्नू सीरीज़ है। इसमें अभी तक हम लोग समाजशास्त्र के संस्थापक ऑगस्ट काम्टे तथा हर्बर्ट स्पेंसर के बारे में चर्चा कर चुके हैं। आज हम लोग जॉर्ज सिमेल के बारे में चर्चा करेंगे। इनके एक संक्षिप्त जीवन परिचय के बारे में पहले हम लोग जिक्र करेंगे, क्योंकि अगर किसी व्यक्ति के विचार विचारों के बारे में हमें जानना है तो उनके जीवन परिचय के बारे में जानना बहुत ही आवश्यक हो जाता है, क्योंकि एक व्यक्ति का जीवन जिस परिवेश में बीतता है वैसे ही उसके विचारों का निर्माण होता है। समाजशास्त्र को समझने के लिए जिस प्रकार से हर्बर्ट स्पेंसर और ऑगस्ट काम्टे ने जैविक सिद्धांतों को समर्थन किया था, लेकिन वहीं पर जॉर्ज सिमेल उनसे विपरीत जाकर समाज को समझने के लिए एक नया ही परिप्रेक्ष्य प्रदान करते हैं। उन्होंने समाजशास्त्र को एक नए दृष्टिकोण से समझने का प्रयास किया था और काम्टे और स्पेंसर के जो जैविक सिद्धांत थे उनको अस्वीकार कर दिया था। यहाँ तक कि उन्होंने अपने ही देश जर्मनी के उस ऐतिहासिक परंपरा को भी अस्वीकार कर दिया था जिसमें विशेष घटनाओं के ऐतिहासिक रूप से वर्णन को महत्व दिया जाता था। इसके विपरीत उन्होंने एक ऐसे समाजशास्त्रीय सिद्धांत का विकास किया जिसके अनुसार समाज का जो गठन हुआ है यह पहले से ही निर्धारित जो अंतःक्रियाएं होती हैं एक दूसरे के बीच में, इन्हीं के ताने बाने से होता है। यह मानना जॉर्ज सिमेल का था। जॉर्ज सिमेल का जन्म 1 मार्च अठारह सौ अंठावन को बर्लिन, जर्मनी में हुआ था। सिमेल एक ऐसे शहरी व्यक्ति थे जिनका परंपरागत लोक संस्कृति से कोई नाता नहीं था। वह काफ़ी भीड़ भाड़ की जो एक शहरी एरिया थी वहाँ पे उनका जन्म हुआ था और वहीं पे उनका लालन पालन भी हुआ था। तो उनको जो एक परंपरागत लोक संस्कृति थी उनसे उनका कोई संबंध नहीं था। सिमेल की एक पुस्तक को पढ़ने के बाद जो टॉनीज थे, विख्यात समाजशास्त्री टॉनीज हैं, उन्होंने अपने एक मित्र को पत्र लिखा था और उसमें उन्होंने लिखा था कि जो जिमेल की पुस्तक है वो काफ़ी बुद्धिमत्तापूर्ण है, परंतु इसमें सिर्फ महानगरीय संस्कृति की ही झलक दिखाई देती है। वह अपने माता-पिता के सबसे छोटे पुत्र थे और उन्होंने प्रोटेस्टेंट जो धर्म था उसमें उन्होंने दीक्षा ली थी। तो इस प्रकार से वह जो यहूदी धर्म था उससे कट जाते हैं और हम लोग जानते हैं कि जो प्रोटेस्टेंट धर्म है उनमें काफ़ी स्वतंत्रता रहती है विचारों की, तो इन्हीं स्वतंत्रता के साथ जॉर्ज सिमेल अपने बचपन को आगे को बढ़ाते हैं।
हालांकि अभी वो छोटे थे तभी उनके पिता की मृत्यु हो जाती है और एक उनके परिवार के ही मित्र थे जो कि उनके अभिभावक के रूप में उनको नियुक्त किया जाता है। उनको उनके जो अभिभावक थे उनसे ही उनकी संपत्ति का बहुत बड़ा भाग उनको विरासत में मिला था, तो इसलिए उनको कभी पूरे जीवन में आर्थिक कठिनाई नहीं हुई थी। उनका अपनी माँ के साथ भी बहुत अच्छा संबंध नहीं था क्योंकि वह बहुत एक दबंग किस्म की महिला मानी जाती थी। इसी कारण से उनकी जो पारिवारिक एक माहौल था उसमें एक असुरक्षा बनी हुई थी और यही जो असुरक्षा है की भावना है यह जॉर्ज सिमेल के तमाम कृतियों में हमें दिखाई देती है। 1881 में बर्लिन विश्वविद्यालय से कांट के प्रकृति दर्शन शोध इस टॉपिक पर, कांट के प्रकृति दर्शन शोध इस विषय पर इन्होंने डॉक्टरेट की उपाधि ली। इसी दौरान वह साइबेल, मोमसेन, त्राइस्के और द्राइसेन जैसे कुछ महत्वपूर्ण विद्वानों के संपर्क में आते हैं। उनके पढ़ाने का जो विषयों का विस्तार था वह काफ़ी असाधारण था और वह बहुत ही लोकप्रिय प्राध्यापक थे। उनके भाषण को न केवल छात्र पसंद करते थे बल्कि एक वहाँ का जो अभिजात वर्ग था उनके बीच में भी इनके जो भाषण का काफ़ी महत्व माना जाता था। जिमेल के प्रवक्ता के रूप में अत्यधिक लोकप्रियता होने के बावजूद भी उनका शैक्षिक जीवन काफ़ी असफल रहा और इसका जो एक मुख्य कारण था कि यह यहूदी विरोधी भावना से इनके अंदर भावना थी, जिसका उनके पूरे जीवन पर बहुत ही बुरा प्रभाव पड़ा। Max Weber, Heinrich Rickert, Edmund Husserl आदि प्रमुख विज्ञान जो विद्वान थे उनके समर्थन और प्रोत्साहन के बावजूद भी जर्मनी के जो शैक्षिक अधिकारी थे वह उनसे बहुत बुरा व्यवहार करते थे। वहाँ के जाने माने शैक्षिक जगत की नज़रों में वह हमेशा के लिए एक बाहरी व्यक्ति ही बने रहे। अपनी अद्भुत बौद्धिक क्षमता के कारण वह सहज ही किसी एक विषय से बदलकर दूसरे विषय पर आसानी से बोल सकते थे। एक ही सत्र में वह कांट की ज्ञान मीमांसा जैसी गंभीर विषय पर भाषण दे सकते थे, तो साथ ही वह गंध का समाजशास्त्रीय अध्ययन और नाज नखरे और फैशन का समाजशास्त्र जैसे हल्के फुल्के विषयों पर भी निबंध प्रकाशित कर सकते थे। जिमेल वहाँ के शैक्षिक जगत के लिए हमेशा बाहरी व्यक्ति ही थे, फिर भी वह अपने समय के महान बुद्धिजीवियों के निकट संपर्क में रहते थे। सभी बुद्धिजीवी उनकी योग्यता को स्वीकार भी करते थे। यह वेबर और टॉनीज के साथ जर्मन सोसाइटी फॉर सोशियोलॉजी के सह संस्थापक भी थे।
इनकी मृत्यु जो है 28 सितंबर 1918 को जिगर के कैंसर के कारण हो जाती है। जिस समय जॉर्ज सिमेल अपने विचारों को मूर्त रूप दे रहे थे, उस समय की सामाजिक ऐतिहासिक पृष्ठभूमि क्या थी, उसको थोड़ा सा हम लोग जानने की कोशिश करेंगे। जिमेल की युवा अवस्था के समय जर्मनी में संयुक्त जर्मन राइख का आरंभ हुआ था। अठारह सौ सत्तर में फ्रांस के विरुद्ध जब जर्मनी युद्ध में विजय हुआ था, इसी के उपरांत बिस्मार्क ने इस राइख की स्थापना की थी। इसी समय से जर्मनी में ज़बरदस्त परिवर्तन हो रहे थे। जर्मनी की राजधानी बर्लिन विश्व की एक प्रमुख नगर बन गई। इसके औद्योगिकरण और आर्थिक विकास की गति में भी तेजी आई थी, परंतु आर्थिक क्षेत्र में परिवर्तन के बावजूद राजनैतिक क्षेत्र में कोई बदलाव नहीं आया। 19वीं शताब्दी के अंत तक में सामंतवादी राजनीतिक व्यवस्था के अंतर्गत जर्मनी एक पूंजीवादी देश बन गया। अर्थात जर्मनी पूंजीवादी देश तो बन गया, लेकिन यहाँ पे जो व्यवस्था थी वह सामंतवादी ही व्यवस्था थी। इसी सामंतवादी राजनीतिक व्यवस्था के ही अंतर्गत, उसी व्यवस्था के ही संपर्क में रहते हुए जर्मनी एक पूंजीवादी देश बनता है। बौद्धिक क्षेत्र में विश्वविद्यालयों के जो प्रोफेसर रहते थे उन लोगों को काफ़ी सम्मान का दर्जा प्राप्त था, परंतु जिस तरह फ्रांस और इंग्लैंड के उदारवादी समाजों के बुद्धिजीवियों के विचारों में उनके देश के लोगों के चिंतन को पूरी तरह तरीके से परिवर्तित कर दिया था, जर्मनी में इस प्रकार से कुछ भी नहीं हुआ था। जिस प्रकार से फ्रांस और इंग्लैंड के जो उदारवादी विचारक थे उन्होंने वहाँ के लोगों के चिंतन में अर्थात सोच में जो परिवर्तन लाया था, ऐसा जर्मनी में कुछ भी नहीं हो पाया। इसके कारण से जर्मनी सामाजिक और राजनीतिक क्षेत्र से काफ़ी पिछड़ गया था। जर्मनी के मध्यम वर्ग के जो लोग थे वह काफ़ी कमज़ोर और काफ़ी हतोत्साहित से थे। हालांकि इसके बावजूद बर्लिन जैसे बड़े शहरों में एक ऐसा बुद्धिजीवी वर्ग था जो इन सब चीज़ों से अलग था। यह अत्यधिक सक्रिय, नवीनतावादी तथा स्थापित परंपराओं से असंबद्ध थे, अर्थात उन्हें वह मानने को तैयार नहीं थे। इस वर्ग में पत्रकार, नाटककार, लेखक और जो रूढ़ि मुक्त कलाकार थे, अर्थात जो रूढ़िवादिता को नहीं मानते थे, ऐसे कलाकार शामिल थे। जर्मनी की इस विरोधी संस्कृति का प्रतिनिधित्व करने वाला यह वर्ग जो था वह राजनीतिक दृष्टि से ज़्यादा सजग था। इस वर्ग में समाजवादी विचारों, भौतिकवाद, सामाजिक डार्विनवाद आदि के पर्याप्त अनुयायी थे, जिन्हें विश्वविद्यालय के जो प्रोफेसर थे वो काफ़ी हीन समझते। उस समय जॉर्ज सिमेल की क्या स्थिति थी? जॉर्ज सिमेल शैक्षिक जगत के उत्पीड़न के कारण बाहरी व्यक्ति या अर्थात अजनबी ही बने रहे। वह विश्वविद्यालयों की संस्कृति और बर्लिन की विरोधी संस्कृति दोनों से जुड़े रहे, परंतु उन्होंने दोनों ही संस्कृतियों में गैर सदस्य के रूप में ही भाग भाग लिया। जिमेल अपनी इसी वर्ग निरपेक्ष स्थिति के कारण ही ऐसी बौद्धिक दूरी बनाए रख सकी कि वह समाज का निष्पक्ष दृष्टि से अध्ययन और विश्लेषण कर सकें। इसको हम लोग एक उदाहरण से समझेंगे कि जैसे अगर हम किसी समूह के सदस्य होते हैं तो जब हमको कोई बोले कि उसके बारे में बात करने के लिए, तो हम कहीं ना कहीं उस समूह से प्रभावित होते हैं और इस प्रकार हम उसके बारे में वो निष्पक्षता नहीं दिखा पाएंगे जो कि हम जब उसके सदस्य नहीं रहेंगे तो हमें उसकी हर अच्छाई और बुराई या कमी दिखाई देगी और हम एक निष्पक्ष तरीके से उसके बारे में हम कोई निर्णय ले सकते हैं। अब जॉर्ज सिमेल के अगर मुख्य विचारों की बात करें तो हम लोगों ने पहले ही देख लिया कि यह जो जैविकीय परंपरा थी और जर्मनी की ऐतिहासिक परंपरा थी, इन दोनों को इन्होंने अस्वीकार कर दिया था। काम्टे और स्पेंसर की तरह इनका यह विश्वास नहीं था कि समाज जो है वह एक जीव के रूप में समझा जा सकता है समाज को। उनकी दृष्टि में समाज जो था वह व्यक्तियों के बीच ये बहुत सारे संबंध जो बने हुए हैं उनका एक जटिल जाल है। समाज के जो घटक व्यक्ति हैं, समाज के एक घटक के रूप में जो व्यक्ति हैं वह एक दूसरे के साथ निरंतर अंतःक्रिया में लगे हुए हैं। समाज व्यक्तियों के समूह का ही नाम है जो कि एक दूसरे से अंतःक्रियाओं द्वारा जुड़े हुए हैं। यह विचार जॉर्ज सिमेल का था। जिमेल जो है वो सबसे पहले सर्वप्रथम अगर सामाजिकता की बात करें अर्थात सोशिएशन की, यह शब्द इन जॉर्ज सिमेल ने दिया था। यह विभिन्न परीक्षाओं में पूछा भी गया है कि सोशिएशन शब्द का जनक कौन है, तो ये जॉर्ज सिमेल हैं। उनके विचार में जो समाज का विद्यार्थी अगर है, अर्थात ऐसा विद्यार्थी जो समाज का अध्ययन करना चाहता है, उसके लिए सामाजिकता का अध्ययन करना एक प्रमुख क्षेत्र है। सामाजिकता से अभिप्राय क्या है? समाज का एक ऐसा स्वरूप जिसमें समाज के विभिन्न सदस्य एक दूसरे से संबंधित होते हैं और अंतःक्रिया करते हैं। अर्थात एक समाज में जब विभिन्न सदस्य समाज के मिलकर एक दूसरे से किस प्रकार से संबंधित हैं और अंतःक्रिया करते हैं, इसी को इन्होंने सोसिएशन अर्थात सामाजिकता कहा है। इनके अनुसार समाज उसका निर्माण करने वाले, अर्थात समाज उसका खुद का समाज का निर्माण करने वाले सदस्यों के सिवाय और कुछ भी नहीं होता है। सिमेल ये भी कहते हैं कि जब हम दो व्यक्ति अगर कोई मिल के आपस में बातचीत या अंतःक्रिया कर रहे हैं तो उनका बातचीत या अंतःक्रिया करने का तरीका कुछ अलग होता है। उन दोनों के बीच में अगर कोई तीसरा व्यक्ति आ जाता है तो अंतःक्रिया करने का तरीका बदल जाएगा। और अगर तीन से ज़्यादा व्यक्ति आ जाते हैं या एक पाँच छः व्यक्तियों का एक समूह बन जाता है तो अंतःक्रिया करने के तरीके में परिवर्तन आ जाता है। अर्थात जो अब हम किसी वर्ग में संख्या में वृद्धि होती है तो उसमें जो अंतःक्रिया करने का जो तरीका है उसमें भी गुणात्मक परिवर्तन पाया जाता है। सिमेल एक बात और कहते हैं कि ऐसा कोई भी संपूर्ण समाज विज्ञान नहीं हो सकता है जिसमें सभी सामाजिक घटनाएं या सामाजिक घटनाओं के सभी पक्षों का अध्ययन किया जाता हो। ऐसा प्राकृतिक विज्ञानों में भी ऐसा कोई भी पूर्ण विज्ञान नहीं है जिसमें कि संपूर्ण भौतिकी द्रव्यों का अध्ययन हो सके। इसलिए सिमेल का कहना यह है कि हम पूरे संपूर्ण का अध्ययन न करके बल्कि उसके एक-एक घटकों का अध्ययन करना चाहिए। यह हम सभी जानते हैं कि जो समाजशास्त्र है इसके दो संप्रदाय हैं, जिसमें कि एक स्वरूपात्मक संप्रदाय और दूसरा समन्वयात्मक संप्रदाय है। स्वरूपात्मक संप्रदाय जो होता है इसमें इन्होंने समाजशास्त्र को एक पर्टिकुलर विषय के रूप में, अर्थात हम उसमें राजनीति, जो अर्थशास्त्र है या अन्य जो विषय हैं, इतिहास है, उसको हम इसमें मिक्स नहीं करेंगे, बल्कि समाजशास्त्र सिर्फ अपने एक बाउंड्री में रह के और स्पेशलाइज्ड उसी सारी घटनाओं का जो कि समाज के मनुष्यों से, व्यक्तियों से संबंधित है, सिर्फ उसका अध्ययन करेगा। तो यह एक फार्मल स्कूल बोलता है और इसके प्रवर्तक जो हैं वह जॉर्ज सिमेल हैं। तो इन्होंने यही फार्मल सोशियोलॉजी अर्थात तात्विक समाज समाजशास्त्र के बारे में भी इनके कुछ विचार हैं, इसको थोड़ा समझने की कोशिश करेंगे। कांटे और स्पेंसर के समान ही सिमेल का यह विश्वास था कि जो सामाजिक जीवन है इनमें कुछ अंतर्निहित समानताएं पाई जाती हैं और इन्हें हम खोज कर निकाल सकते हैं। अर्थात यह हम सिंपल अगर शब्दों में कहें कि हम जो समाज में जो एक व्यवस्था बनी हुई है, इस समाज की व्यवस्था में कुछ सामाजिक नियम भी होंगे जिनकी वजह से यह व्यवस्था बनी हुई है, तो इन सामाजिक नियमों को हम खोज के निकाल सकते हैं। ये समानताएं जो हैं यही समाज में अंतःक्रिया के रूप में विद्यमान होती हैं। अर्थात इनका मानना है कि जो भी हम अंतःक्रियाएं लोगों में होती हैं यह लगभग लगभग हर जगह पे किसी न किसी रूप में समान होती हैं। जैसे प्रभुता का संबंध दूसरों पर प्रभुत्व जमाना होता है और अधीनता का संबंध दूसरों के प्रभुत्व में दबकर रहना होता है। सभी सामाजिक, राजनीतिक, आर्थिक, धार्मिक गतिविधियों के पीछे इसी अंतःक्रिया के विभिन्न रूप हैं। यही सिमेल का समाजशास्त्रीय दृष्टिकोण है और इसे ही यह फॉर्मल सोशियोलॉजी अर्थात तात्विक समाजशास्त्र कहते हैं।
जिमेल कहते हैं कि कभी-कभी विरोधी जो घटनाएं होती हैं उनमें भी एक ही प्रकार की अंतर अंतःक्रिया देखी जा सकती है। कैसे? जैसे कि हम एक एग्जाम्पल लेते हैं कि एक अपराधी गिरोह है, कोई अपराधी गिरोह है, उसका एक सरदार है और बाकी उस गिरोह के सदस्य हैं। और दूसरा एक उदाहरण लेते हैं कि एक स्काउट दल है और उसका कमांडर है और उस दल के बाकी सदस्य हैं। इन दोनों ग्रुप में अगर देखें तो पहले ग्रुप में जिस प्रकार से सरदार की बातें बाकी उस गिरोह के सदस्य मानेंगे या एक डिसिप्लिन मेंटेन करेंगे, एक अनुशासन में रहेंगे, उसी प्रकार से स्काउट दल का जो कमांडर है उसके उस दल के सदस्य सारी बातें मानेंगे और एक अनुशासन मेंटेन करेंगे। तो इन दोनों में जो कि जबकि ये दोनों घटनाएं विरोधी हैं, एक तो अपराधी गिरोह है, वहीं पे दूसरा स्काउट दल है, लेकिन दोनों के जो अंतःक्रिया करने के तरीके हैं उनमें काफ़ी समानता पाई जाती है। एक और उदाहरण से समझते हैं कि जैसे कि मध्यकालीन भारत में अकबर के दरबार में और आज की तुलना अगर हम ग्राम पंचायत से करें तो लगभग एक ही जैसी है, क्योंकि अकबर के दरबार के समय में जिस प्रकार से सारे गांव के लोग वहां पहुंचते थे और दरबार में जाके अपनी परेशानियों को बताते थे और फिर उनके उपाय सुझाए जाते थे कि किस तरीके से हाँ इसका उपाय निकाला जाएगा, उसी प्रकार से आज की अगर ग्राम पंचायत की बात करें तो यहाँ पे भी गांव के लोग अपनी समस्याओं को लेके ग्राम प्रधान के पास जाते हैं, अपनी समस्याओं को बताते हैं और उनका उपाय सुझाया जाता है। तो ये दोनों घटनाएं अलग-अलग समय पर है, लेकिन इन दोनों के अंतःक्रिया में काफ़ी समानता पाई जाती है। हालांकि यहीं पे जिमेल इस बात को भी कहते हैं कि कुछ इतिहास की ऐसी घटनाएं हैं जो कि कभी दोबारा घटित नहीं होंगी, जैसे कि जूलियस सीजर की हत्या जो हुई थी, इंग्लैंड के हेनरी अष्टम का जो राज्यारोहण हुआ था, वाटरलू में जो नेपोलियन की पराजय हुई थी, ये एक ऐसी घटनाएं जिनमें आपस में काफ़ी अंतर्निहित समानता दिखाई देती है, उनकी अपनी समानता है। क्यों? क्योंकि वह घटनाएं कभी दोबारा घटित नहीं हो सकती हैं। जिमेल ने यह भी कहा है कि कोई भी चीज़ जो होती है, सामाजिक जो यथार्थ है अर्थात सच्चाई है, यह इसमें कोई भी शुद्ध रूप नाम की कोई चीज़ नहीं होती है। इसका क्या अर्थ है? अर्थात सभी सामाजिक प्रक्रियाओं में कई तरीके के तत्व होते हैं और ये नहीं कह सकते हैं कि जैसे किसी में सिर्फ सहयोग पाया जाता है या किसी में सिर्फ संघर्ष पाया जाता है या सिर्फ अधीनता है या सिर्फ प्रभुता है, ऐसा हम नहीं कह सकते हैं। ऐसा नहीं, किसी प्रकार के सब, किसी भी समाज में हम शुद्ध संघर्ष या शुद्ध सहयोग की बात नहीं कर सकते हैं। तो उनका ऐसा मानना है कि जो शुद्ध रूप है वह केवल एक काल्पनिक विचार है जो कि वास्तविक समाज में नहीं पाया जाता है। परंतु जिमेल ने वास्तविक सामाजिक जीवन के अध्ययन के लिए शुद्ध रूप को अपनाया। जिमेल का जो सामाजिक प्रारूप है, यह क्या है। तो समाज का अध्ययन करते हुए सिमेल ने सामाजिक प्रारूपों की एक पूरी श्रृंखला को समझने का प्रयास किया था। उन्होंने कुछ प्रारूप दिए थे, जैसे कि एक अजनबी द स्ट्रेंजर, मध्यस्थ द मीडिएटर, गरीब व्यक्ति द पुअर, ऐसे कई सारे इन्होंने प्रारूप बनाए थे। और उनका ऐसा मानना है कि जो सामाजिक प्रारूप होता है वह व्यक्ति विशेष का जो है, एक पर्टिकुलर किसी व्यक्ति का समाज में अन्य व्यक्तियों के साथ संबंधों का क्या पैटर्न है, उनके साथ कैसे संबंध बन रहा है, यह जो एक फॉर्म होता है, टाइप होता है, इसी को इन्होंने सामाजिक प्रारूप कहा है। सिमेल ने सामाजिक प्रारूप की व्याख्या करने के लिए अपनी पुस्तक the sociology of George Simmel, जो कि 1950 में प्रकाशित हुई थी, में एक अजनबी अर्थात द स्ट्रेंजर को उदाहरण के रूप में प्रस्तुत किया है। सिमेल ने अजनबी का वर्णन करते हुए कहा है कि वह एक ऐसा व्यक्ति है जो आ जाता है और कल भी रहता है, अर्थात समाज में रहने के लिए बाहर से आता है। यह अजनबी ऐसा व्यक्ति है जिसका समाज के उस सामाजिक समूह में विशिष्ट स्थान है, कोई एक पर्टिकुलर उसका स्थान है जिसमें आकर वह प्रवेश करता है। इस अजनबी की सामाजिक स्थिति का निर्धारण इस बात से होता है कि वह इस सामाजिक समूह का शुरू से सदस्य नहीं था। अजनबी की समाज की में जो यह स्थिति है, इसके द्वारा ही सामाजिक समूह में उसकी भूमिका और अंतःक्रिया का निर्धारण होता है। अर्थात ये कहते हैं कि जब एक अजनबी व्यक्ति किसी समाज में या किसी दूसरे समाज में जब जाता है, उसमें प्रवेश करता है, तो उसका अपना एक विशेष स्थान होता है और उसी स्थान के हिसाब से ही उसकी क्या भूमिका रहेगी और किस तरीके से वह लोगों से अंतःक्रिया करेगा, यह निर्धारण होता है। एक अजनबी के रूप में कोई व्यक्ति साथ ही साथ किसी के निकट और दूर दोनों होता है। उस सामाजिक समूह का अंश न होने पर वह एक अजनबी उस समाज को पक्षपात रहित निष्पक्ष भाव से देख सकता है। इस प्रकार से वह अजनबी किसी भी प्रकार के विचारों या वस्तुओं के आदान प्रदान में एक मध्यस्थ की भूमिका, आइडियल जो आदर्श है, मतलब कि किसी तरीके से वह किसी भी पक्ष से प्रभावित नहीं हो रहा है, ऐसी भूमिका निभा सकता है। इस तरह हर समाज विशेष में अजनबी की स्थिति जो होती है वह पहले से ही नियत होती है और पहले से ही निर्धारित होती है। सिमेल के सामाजिक प्रारूपों में यह केवल एक उदाहरण था। उन्होंने ऐसे कई उदाहरण दिए हैं, जैसे कि द पुअर अर्थात एक गरीब व्यक्ति, द रेनिगेड अर्थात विश्वासघाती व्यक्ति, द एडवेंचरर अर्थात साहसी व्यक्ति। ऐसे बहुत सारे उदाहरण उन्होंने अपने सामाजिक प्रारूप में दिया है।
जीमेल के समाजशास्त्र में संघर्ष की भूमिका भी वह देखते हैं। जीमेल ने यह अनुभव किया था कि कोई भी समाज पूर्ण रूप से सामंजस्य में नहीं रहता है, अर्थात संघर्ष भी समाज का जरूरी हिस्सा होता है। वह सामंजस्य और सहमति का पूरक होता है, अर्थात अगर एक तरफ सामंजस्य है तो दूसरे तरफ संघर्ष होना जरूरी है। जीमेल का यह भी कहना है कि सामाजिकता या समाज की अंतःक्रियाओं में सामंजस्य और संघर्ष, खिंचाव और दुराव तथा प्यार और घृणा जैसे कई प्रकार के परस्पर विरोधी तत्वों का भी समावेश पाया जाता है। उन्होंने सामाजिक प्रत्यक्षता और सामाजिक वास्तविकता में भी अंतर किया है। कभी-कभी संघर्ष की स्थिति में संघर्ष से जुड़े हुए दोनों पक्षों को, अर्थात जो संघर्ष हो रहा है इसमें जो दोनों पक्ष जो संलग्न हैं उन दोनों पक्षों को तथा जो बाहर से लोग देख रहे हैं उनको भी उसका नकारात्मक पक्ष ही दिखाई देता है। परंतु यदि हम इन परस्पर विरोधी संबंधों का विश्लेषण करें तो हमें यह पता चलेगा कि उसका एक सकारात्मक पक्ष भी है। जैसे कि एक उदाहरण हम देखते हैं कि अफ्रीका के जो कबीलाई जो लोग होते हैं उनमें दुश्मनी आम बात होती है। अब अगर हम मान लेते हैं कि दो कबीले हैं, जैसे एक कबीला क है, एक कबीला ख है। अगर कबीला क का कोई व्यक्ति कबीले ख के किसी व्यक्ति की हत्या कर देता है तो कबीला ख के जो सारे व्यक्ति हैं वह एकजुट हो जाते हैं, खास करके उनके जो करीबी रिश्तेदार होते हैं, और वह सारे लोग एकजुट हो करके और फिर कबीले एक जो पहला कबीला है क के किसी एक सदस्य की हत्या करने की कोशिश करते हैं जिससे कि उनका बदला पूरा हो सके। तो इस प्रकार हम देखेंगे कि इस घटना की वजह से कबीला ख में जो है वह काफ़ी एकता दिखाई देती है। इसका उदाहरण हम एक अपने सरकार के जैसे कुछ नीतियाँ आती हैं और उस पर हम आ, कुछ प्रो, प्रोटेस्ट करते हैं कि नहीं हमें ये चीज़ें नहीं पसंद है, इसमें हमें परिवर्तन चाहिए, कुछ बदलाव चाहिए। तो जो हम सरकार और एक पब्लिक के बीच में जो एक संघर्ष देखते हैं, किसी को कोई जानता नहीं है उस भीड़ में, लेकिन सब लोग एकजुट हो करके और उस संघर्ष के समाधान में भाग लेते हैं और उस तरीके से वो अपना विरोध प्रदर्शन करते हैं। तो यह भी एक इसका अच्छा उदाहरण है। अब एक और टॉपिक है जो है कि आधुनिक संस्कृति के संबंध में जॉर्ज सिमेल का क्या विचार था, तो इसको हम समझने की कोशिश करेंगे कि जिस प्रकार से अगर हम देखें तो जो औद्योगिक युग था उसके पूर्व के जो समाज थे, जो कि सामंतवादी समाज था, तो उसमें हम देखेंगे कि एक मालिक था और एक नौकर का ऐसा रिश्ता था। तो अर्थात एक प्रभुत्व जमाता था और एक उसके अधीन में रहता था। इस तरीके का एक बंधुआ मजदूर जैसी स्थिति रहती थी। लेकिन इसी के विपरीत अगर हम पूंजीवादी समाज देखें तो यहाँ पे जो व्यक्ति है वह धीरे धीरे स्वतंत्र होता नजर आता है। अर्थात जैसे कि हम किसी कारखाने में कोई मजदूर काम करता है तो जिस वक्त वह कारखाने में है उस वक्त तो अपने मालिक के अंडर में काम कर रहा है और उसकी बात को सुनेगा, लेकिन जैसे उसकी ड्यूटी पूरी हो जाती है और वह वहाँ कारखाने से बाहर निकल जाता है, उसके बाद से उसको ना कि ना उस कारखाने से मतलब होता है, ना ही उसके मालिक से आ, कोई आ, मतलब होता है। तो इस प्रकार से हम देखेंगे कि वह पूरी तरीके से वहाँ से स्वतंत्र हो जाता है। फिर जब वह अगले दिन काम करने जाएगा तब उसको फिर वो उन सारी चीज़ों को निभाना है और फिर वह अपने घर को वापस आ जाता है। तो इस प्रकार से देखेंगे कि जो आज का जो व्यक्ति है वह पहले की तुलना में काफ़ी स्वतंत्र हो गया है। इस आधुनिक समाज में जो व्यक्ति हैं उनकी भूमिकाएं और संबंध भी काफ़ी अलग अलग हो गए हैं। हर व्यक्ति का अलग अलग भूमिका हो गया है और इस प्रकार से जो श्रम का विभाजन है यह स्पष्ट दिखाई देता है कि प्रत्येक व्यक्ति अपना एक विशेष प्रकार का कार्य करता है। इस तरीके से सिमेल देखते हैं और कहते हैं कि जो एक पहले का समाज था उसकी तुलना में आज के समाज में काफ़ी परिवर्तन देखने को मिलता है। तो यह जॉर्ज सिमेल के आधुनिक संस्कृति के संबंध में विचार थे। हालांकि सिमेल ने फैशन पे भी बहुत सारी चीज़ें लिखी हैं। जॉर्ज सिमेल की कुछ महत्वपूर्ण पुस्तकें हैं जैसे कि the problems of the philosophy of history जो कि अठारह सौ बानवे में प्रकाशित हुई थी, द फिलॉसफी ऑफ मनी जो कि सन 1900 में प्रकाशित हुई थी, the metropolis and mental life जो कि 1903 में प्रकाशित हुई थी और सोशियोलॉजी जो कि 1908 में प्रकाशित हुई थी। इनके द्वारा दिए गए कुछ जो सामाजिक प्रारूप हैं इसके कुछ टर्म्स हैं जैसे कि the stranger, the social boundary, the sociology of the senses, the sociology of space, the poor, the mediator. तो ये ये इनके कुछ ऐसे कीवर्ड्स हैं जिनको हम देखते ही समझ में आ जाता है कि हाँ ये जॉर्ज सिमेल का है। इनको नगरीय समाजशास्त्र का पिता भी माना जाता है। विल्फ्रेडो पेरेटो जो कि समाजशास्त्र के प्रारंभिक जो संस्थापक सदस्य हैं, विचारक हैं, उनमें माने जाते हैं। तो इनके बारे में हम लोग अपने अगले वीडियो में चर्चा करेंगे। धन्यवाद।